और mass of diatomic gas gamma equal to 1.4। Suppose that ये गामा की वैल्यू ना देता तो आप diatomic gas से सीपी और सीवी से निकाल सकते थे। At a pressure of 2 atmosphere is compress adiabatically so that its temperature rises from 27 degree Celsius से 9 to 7 degree Celsius, the pressure of the gas in the final state. ठीक है भैया। अच्छा, मेरी बात ध्यान से समझिए, जब भी इस तरीके का क्वेश्चन आए तो बिल्कुल भी जल्दीबाजी नहीं करना है। करना क्या है, हमारे पास एक पॉइंट यहाँ है, एक स्टेट, और एक स्टेट हमारा यहाँ पर है। यहाँ पर कह रहा है कि हमारा प्रेशर को आप P1 मान सकते हैं, कितना है 2 atm। यहाँ पे टेम्परेचर T1 कितना है 27 डिग्री सेल्सियस। यहाँ पर P2 बताना है, क्वेश्चन में ऐसा कहा है, टेम्परेचर कितना है जी 9 टू 7 डिग्री सेल्सियस। अच्छा, जब A से B जा रहा है कैसा, कंप्रेस adiabatically, ये प्रोसेस एडियाबैटिक वाला है, यानी Q इक्वल टू 0। ठीक है, न तो सिस्टम में हीट आएगा ना सिस्टम से रिलीज होगा। ठीक है, तो Q की वैल्यू 0। इसका रिलेशन हमने कहा ना आपको याद करना पड़ेगा। अब ये P और T का यूज कर रहा है। P और T का क्या था, P की पावर 1 माइनस गामा और T की पावर गामा इक्वल टू क्या था, कांस्टेंट। अभी मैं दिखा देता हूं। अच्छा, मैं ये डायरेक्ट अब याद है तो मैं डायरेक्ट यूज कर रहा हूं। इसके बाद मैं एक और सिंप्लीफाई करके बताऊं, अगर वो याद कर लेते हो तब तो बहुत ही बढ़िया है। बाकी ये रिलेशन मैंने अभी यहाँ कराया हूं, आपको दिखाता हूं, एकदम आराम आराम से करा रहे हैं। देखो, P की पावर 1 माइनस गामा, T की power gamma equal to constant. इस रिलेशन को यूज करके हम लोग आसानी से इस क्वेश्चन को हम क्या करते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन इस फॉर्मेट में याद रखना है, इसके सिंप्लीफाई जो करके बता रहा हूं, अगर वो भी याद कर ले तो इट्स वेरी गुड। इसको हम लोग लिख सकते हैं ऐसे, जो मैं लिखने जा रहा हूं ध्यान देना। हमको P ऐसे लिख सकते हैं, P T की power gamma upon 1 minus gamma, सहमत हो, इक्वल टू कितना हो जाएगा जी, कांस्टेंट हो जाएगा। हमको निकालना है, अ, P2, ठीक है, तो इसको बनाऊं जी, इसे ऐसे कर सकते हो, P इक्वल टू K, inversely proportional मैं डायरेक्ट करके बता देता हूँ, ज्यादा बढ़िया रहेगा। T की power gamma upon 1 minus gamma, ये ऊपर जाएगा तो K, तो कौन सी ऊपर जाएगा तो ये माइनस हो जाएगा, तो T की power gamma upon gamma minus 1 हो जाएगा। यानी ये जो P है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू T की power gamma upon gamma minus 1 लिख सकते हैं। ये सिंप्लीफाई करने के बाद आ रहा है PT में रिलेशन डायरेक्टली। बहुत सारे बच्चे मैंने देखा हूं ये याद कर लेते हैं, क्यों? क्योंकि वो स्पीड में क्वेश्चन लगाना चाहते हैं। तो इसको अगर आप, अ, लर्न कर लेते हो।
तो इधर कर देना जी, यही इतना हम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। और इसको भी थोड़ा ऊपर कर दो, लिखता ऐसे हूँ, इतनी जगह में सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। अब इसको डायरेक्ट अगर हम लोग यूज करेंगे तो कैसे यूज करेंगे जी, P two divided by P one, ठीक है भैया। अब ये क्या हो जाएगा हमारा, T two divided by T one की पावर कितना हो जाएगा जी, gamma upon gamma minus one, देख रहे हो आराम से। अब सोचो किसी बच्चे को डायरेक्ट यहीं पहुँचना है, यही कह रहे थे जो कंक्लूजन आता है वो डायरेक्ट याद करके जाते हैं, समझे। अगर आप भी चाहो तो याद मैं डब्बे में बंद कर दूँ सबका बनाना, लेकिन जितने तीन रिलेशन थे तीनों के ऐसे बना के लर्न करते हो तो हमें लगता है कि अब जैसे मैंने ये लिखा ये लिखा, आप डायरेक्ट यहाँ आते ना। और एक चीज बस ध्यान रखना कि इसमें हमेशा वैल्यू है केल्विन में रखते हैं, मतलब इसको केल्विन में चेंज करेंगे तो इसमें 273 ऐड करो, 27 में 273 ऐड करना, जीरो और जीरो थ्री हंड्रेड केल्विन आ रहा है। इसमें ऐड करना जी, जी इसमें nine two seven two seventy three zero zero नौ एक, नौ एक दस बारह सौ केल्विन, ठीक है, ऐड किया हूं सिंपल रखें। यहां पर कितना आ रहा है जी, टी टू, टी टू मतलब one two four zero divided by three hundred की पावर गामा, गामा की वैल्यू है one point four divided by one point four minus one. ये जीरो से जीरो कट कर दीजिए, इसकी वैल्यू कट करेंगे तो कितना हो जाएगा फोर, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा जी, फोर की पावर कितना आ गया one point four divided by zero point four. इसको सिंप्लीफाई कर लो, इसको लिख सकते हैं fourteen divided by four, decimal दोनों जगह से हटा कर दिए, इसको कट करेंगे तो सेवन हो जाएगा, इसे कट करेंगे तो टू हो जाएगा, तो ये हो गया सेवन बाई टू होगा ना। ऐसा मैं क्यों कर रहा हूं बताता हूं। इसको लिख सकते हैं हम लोग टू की पावर टू, फोर को टू की पावर टू, और ये जो आ रहा है सेवन बाई टू, तो ये टू से टू कट गया, तो ये कितना आ गया टू की पावर सेवन आ गया, सिंपल। तो आसानी से करा जा सकता है। यानी अब यहाँ से अब आपको P2 निकालना है तो डायरेक्ट कर सकते हो, P2 की वैल्यू निकाल सकते हो टू की power seven into P one, और टू की पावर सेवन और P1 कितना दिया है जी टू ATM, ये भी टू है, यानी ये टू की पावर एट। अच्छा टू की पावर अगर एट आपको याद है तो बढ़िया है, डायरेक्टली टिक कर सकते हो, ठीक है। टू की पावर एट कितना होगा जी, टू फाइव सिक्स, ये आएगा डी ऑप्शन।